देखिए, ये हमारे पास आए थे आज एक हफ्ते पहले इंटरव्यू लेने, तो मैंने इनसे कहा था कि ये वैकेंसी 100% कैंसिल होगी।
जी।
आज मुझे खुशी हो रही।
आप भी Eco garden सर गए थे, बोर्ड के अधिकारियों से आपकी बात हुई।
आज टीचर हम लोग गए थे बात करने वहाँ पे भर्ती बोर्ड में।
प्रयागराज से आप इकलौते थे।
से कहूँगा नकल माफियाओं पे बुलडोजर चलना चाहिए और उनका इनकाउंटर होना चाहिए। जब
इसमें सर आपने एक वादा किया था बच्चों के लिए कि, कि हम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से सभी बच्चों को निःशुल्क जो है कि अगर पेपर रद्द होता है तो पढ़ाएंगे।
क्योंकि आज आप लोगों ने, जो लोगों ने पैसा दिया होगा, बहुत तकलीफ में उनका आज का दिन कटेगा सर, चैन से नींद नहीं आएगी।
हम योगदान रहा Eco garden, आप पहुंचे और स्टूडेंट के साथ आप रहे और कंधे से कंधा मिला मिलाकर जो है कि आपने उनका साथ भी दिया।
इसी जो है री एग्जाम की तरह मैं भी पीड़ित हूँ और मैं भी री एग्जाम दिया, मतलब <laughs> मेरा पेपर कैंसिल हुआ तभी मैंने कोचिंग खोला।
स्टूडेंट हैं, देख पा रहे हैं, देखिए थोड़ा सा हम्म।
मेहनत करते हैं, फिर उसके बाद paper leak हो जाता है तो जो मेहनत वाला बच्चा होता है उसको बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है।
इसमें हम लोग प्रयागराज में मौजूद हैं और अभी हाल ही में एक खबर निकल के आई है यूपी पुलिस प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से कि अब जो यूपी पुलिस का पेपर है वो रद्द कर दिया गया है, यानी कि अब पुनः एग्जाम होगा। जैसा हम लोग पहले लगातार जो प्रयागराज के टीचर थे उनसे हम लोग मिलते आ रहे थे, उनसे हम लोग जानकारी इकट्ठा कर रहे थे कि आपकी तरफ से आखिरकार किया क्या जा रहा है। हमारे साथ देखिए superclimaxacademy के मारूफ सर हैं, जो कि प्रयागराज की प्रतिष्ठित ही नहीं पूरे प्रदेश की सबसे प्रतिष्ठित संस्थान है और ऑफलाइन में रिकॉर्ड तोड़ इनके यहाँ बच्चे हैं, लगभग आठ से दस हज़ार स्टूडेंट सर आपके यहाँ हैं। लेकिन फिलहाल इनका क्या योगदान रहा इस जो एग्जाम रहा है वो कैंसिल होने में, क्योंकि ये लोग भी Eco garden सर आप भी लखनऊ गए थे और तमाम बातें हुई हैं, क्या क्रमबद्ध तरीके से हम चाहेंगे जो हमारे बच्चे हैं उनको, जो दर्शक हैं उनको बताएं सर।
तो thank you. सबसे पहले तो मैं बच्चों को बधाई, पहले मैं बच्चों को बधाई देना चाहता हूँ कि ये मुहिम उन बच्चों के लिए जो है अहम रही है, क्योंकि उन्होंने मेहनत किया और लगातार प्रोटेस्ट करते रहे एग्जाम के लिए, सरकार तक उन्होंने अपनी बा-, <laughs> बातें पहुंचाई, जिससे यह परीक्षा निरस्त हुई।
जी।
इसमें हम लोगों का योगदान नहीं रहा, हम तो उनके गार्जियन की तरह लगातार उनके साथ बने रहे।
हम्म, अभी आप भी Eco garden सर गए थे, बोर्ड के अधिकारियों से आपकी बात हुई है, हम चाहेंगे उसको भी सर बताएं जो है दर्शकों।
जी। हम Eco garden में गए थे बच्चों की सुरक्षा के लिए, बच्चे किसी तरीके से उपद्रव ना करें, क्योंकि बच्चे अगर कुछ नुकसान करते हैं तो सरकार सबसे पहले हम शिक्षकों को दोषी ठहराती है, जो कि हम लोग जो है देश के बच्चों के भविष्य बनाने में लगे रहते हैं। कभी बच्चों को ये नहीं सिखाते कि बच्चा जो है किसी तरीके से सरकार की क्षति पहुंचाए। मेरे वीडियो जो बने हैं सरकार के हित में ही कि बच्चे सरकार का कोई नुकसान ना करे। और हम Eco garden में जब गए थे तो वहाँ लगातार सुबह से बच्चे लगे थे और वहाँ के जो अधिकारीगण थे, जितने भी वहाँ पे सीओ रैंक या जो भी आईपीएस रैंक के वहाँ पे थे, सभी लोग हम लोगों से बात कर रहे थे। वार्ता हुई, उन्होंने पांच सदस्यीय कम-, सदस्य की समिति गठित किया और उसमें हम लोगों को बुलाया गया और ए-, कई संस्थानों के टीचर वहाँ गए, यानी पांच टीचर हम लोग गए थे बात करने वहाँ पे भर्ती बोर्ड में।
अब प्रयागराज से आप इकलौते थे?
नहीं नहीं, हमारे साथ रवि सर भी थे, वो, अ, टारगेट भी था लोग, रवि भी तिवारी सर थे, उन्होंने वो भी गए थे हमारे साथ वहाँ भर्ती बोर्ड में, हम लोग साथ में गए थे।
अच्छा। अच्छा। अच्छा अच्छा।
और पाँच दो तीन लोग और लखनऊ से थे जो है, और लोग तो मुझे नाम नहीं पता है, लेकिन साथ में थे वो लोग।
हम्म। जी
हम लोग भर्ती बोर्ड में गए थे, हमारे साथ अरविंद सर भी गए थे, अजय सर हिंदी वाले सर गए थे, सब लोग गए थे भर्ती बोर्ड में। उन्होंने साइन मांगा, कोचिंग का नाम लिखवाया, तो मैंने अपना दिया कोचिंग का नाम। उसके बाद वो लोग हमको ले गए, लेकिन थोड़ा बहुत हम लोगों के अंदर डर था कि कहीं लोग कहते हैं कि आपसे बात करने करते समय वहाँ बैठा लिया जाएगा और तमाम तरीके से आपकी कोचिंग पर शिकंजा कसा जाएगा। लेकिन वहाँ पे जो बच्चे थे वो बच्चे बहुत निराश थे, हम लोगों के पैरों पर गिर के बच्चे रो रहे थे कि सर किसी तरीके से परीक्षा री एग्ज़ाम कराई जाए।
जी।
और उनके मुंह को देखते हुए हम लोगों को अपनी भविष्य को बाद में देखेंगे, बच्चों का भविष्य पहले, क्योंकि उन्हीं बच्चों की वजह से नाम है। अगर उन बच्चों का भरोसा था तभी हम लोगों को वहाँ बुलाया गया।
जी, अब दोबारा री एग्जाम की डेट तो मतलब अब छः महीने बाद आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं बच्चों में खुशी की लहर तो अब दौड़ चुकी है।
जी, छः महीना का मौका भी मिल गया। जिन बच्चों को लग रहा था कि बहुत कम समय मिला, तो उत्तर प्रदेश सरकार ने उन्होंने भरपूर मौका दिया है कि आप अच्छे से तैयारी करके पुलिस बनिए, वर्दी पहनिए, हर गरीब बच्चे का सपना पूरा होगा।
हम्म। जी।
जो टूटने वाला था गरीब बच्चों का सपना, वो अब पूरा होगा। हर माँ बाप खुश हुए होंगे, हर बहन भाई खुश हुए होंगे। पूरे उत्तर प्रदेश का हर छात्र, जितने लोगों ने पुलिस का फॉर्म डाला था, साठ हजार परिवार के लोग आज जो है खुशी होंगे, क्योंकि इसमें पचास लाख लोग फॉर्म डाले थे, लेकिन साठ हजार परिवार जो नौकरी पाने वाले हैं, उनके हर परिवार को खुशी मिलेगी जब ये वैकेंसी फाइनल होगी।
जी। लेकिन कहीं ना कहीं सर जो भी विद्यार्थी आए थे प्रयागराज में तैयारी करने, मान लीजिए कुछ समय पूर्व, अब उन्हें छः महीने और कहीं ना कहीं किराया वहन करना पड़ेगा और यहाँ का जो रहने का खर्च है वो भी वहन करना पड़ेगा सर। इन केवल जो है कि जो ठेकेदार हैं इस नकल माफिया जो है उनकी वजह से।
लेकिन बच्चे जो है छः छः महीने नहीं, एक साल इंतजार कर लें, बस उन्हें वर्दी मिलनी चाहिए।
हम्म। जी।
बच्चा वर्दी के लिए पच्चीस साल इंतजार कर सकता है, बीस साल।
कहीं कहीं ना कहीं सर इन पर भी तो शिकंजा कसना चाहिए जो जिस प्रकार के माफिया हैं तो।
हाँ, नकल माफियाओं तो मैं तो सरकार से कहूंगा नकल माफियाओं पे बुलडोजर चलना चाहिए और उनका इनकाउंटर होना चाहिए। जब तक ये सरकार नहीं करेगी, दो चार लोगों की इनकाउंटर करेगी, तभी जो है हमारी जो है नकल माफिया बंद होंगी।
जी।
जिस तरीके से गुंडागर्दी उत्तर प्रदेश में बंद हुई है, उम्मीद करते हैं नकल माफिया का भी एक दिन वैसे ही बंदोबस्त योगी जी करेंगे, उत्तर प्रदेश सरकार।
जी। चलिए देख पा रहे हैं हमारे साथ मारूफ सर हैं और सर आपने इससे पहले हमारा इनसे बात हुआ था और आप लोगों ने उस वीडियो को काफ़ी प्यार भी दिया था, तो उसमें सर आपने एक वादा किया था बच्चों के लिए कि, कि हम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से सभी बच्चों को निःशुल्क जो है कि अगर पेपर रद्द होता है तो पढ़ाएंगे।
हाँ हाँ, तो दो बैचेज हमारे आ रहे हैं फाउंडेशन के तौर पर, एकदम बेसिक से एक प्रैक्टिस बैच। यूट्यूब पे दोनों बैचेज मैं बच्चों के लिए फ्री दिया हूँ। और कल मंडे से मंडे से क्लासेस हो चलेगी, पूरे उत्तर प्रदेश के बच्चों को एक डिटेल में पढ़ाऊंगा।
वो सर वो सर अच्छा जी। आ, मतलब आप समझ सकते हैं कि इस सुपर क्लाइमेक्स एकेडमी के द्वारा, इंजीनियर मारूफ सर के द्वारा और कल से यानी कि मंडे से निःशुल्क बैच जो कि जैसा कि सर बता रहे हैं कि बेसिक से उस कोर्स को स्टार्ट किया जाएगा, जिससे कि जो अगर बच्चा अभी तैयारी में कहीं पिछड़ चुका है तो फिर से जो है क्रमबद्ध तरीके से उस चीज़ को तैयारी कर सकता है।
हाँ, अगर अगर वो मेहनत करता है तो सफल हो सकता है, क्योंकि मेरे जो ये वैकेंसी रद्द हुई इसके पहले मैंने अपने अनुभव के आधार पर 10 साल से लगातार मेरा अनुभव रहा पढ़ाने का, और मेरे सामने कई वैकेंसी रद्द हुई, तो मैंने बच्चों से पहले वादा किया था ये वैकेंसी श्योर रद्द होगी, क्योंकि जो साक्ष्य है मौजूद वो काफ़ी है सरकार के लिए।
जी। जी।
जी।
आ, कुछ और सर अपील करना चाहेंगे उन स्टूडेंट के लिए जो इस वीडियो को देख रहे हैं, दोबारा तैयारी करेंगे, उनके कुछ मोटिवेशन भरा दो शब्द।
<laughs> मैं उन बच्चों से अपील करना चाहूँगा जो इस नकल में इन्वॉल्व होते हैं। बच्चों से, नकल माफिया तो दोषी है ही हैं, लेकिन जो नकल माफियाओं को पैसा देते हैं वो भी दोषी हैं।
जी।
मैं ऐसे बच्चों से अपील करूँगा कि भाई आप प्लीज़ हमारे उत्तर प्रदेश सरकार को बदनाम ना करें और जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनको जो है मेहनत से नौकरी पाने का जो है अधिकार है, उन्हें मेहनत से नौकरी लेने दीजिए। आप भी मेहनत करिए, आप भी वर्दी पहनिए। सभी को मेरी दुआएं हैं, पूरे उत्तर प्रदेश का हर छात्र मेहनत करे और मेहनत से नौकरी में पाओगे तो जो खुशी मिलेगी वो खुशी पैसा देकर नहीं मिलेगी, क्योंकि आज आप लोगों ने जो लोगों ने पैसा दिया होगा बहुत तकलीफ में उनका आज का दिन कटेगा सर, चैन से नींद नहीं आएगी।
जी जी। जी जी, अब वो तो पैसा भी वापस नहीं होगा।
और मैं आपको सबसे पहले एक लड्डू खिलाना चाहूँगा सर की देखिए मैं बहुत खुश हूँ वास्तव में, ये उत्तर प्रदेश का हमारा, देखिए पत्रकार जी को मैं अपनी तरफ से मिठाई खिला रहा हूँ, क्योंकि देखिए ये हमारे पास आए थे आज एक हफ्ते पहले इंटरव्यू लेने, तो मैंने इनसे कहा था कि ये वैकेंसी सौ परसेंट कैंसिल होगी।
जी जी। जी। चलते हैं। जी जी।
आज मुझे खुशी हो रही, हमारे हर प्रदेश का लड़का इस समय खुशहाल है और हर चेहरे पर मुस्कान है। Eco garden की हाल देखे होते जिस समय ये वैकेंसी रद्द की गई, पूरा Eco garden झूम उठा था sir. Thank you.
Ji ji ji, thank you, thank you sir. तो देखिए फिलहाल तो फिलहाल देख पा रहे हैं कि सर के माध्यम से ये हम लोग मिठाई तो खा लिए हैं, लेकिन हम सोच रहे हैं कि सर को भी एक मिठाई जो है खिलाया ही जाए, क्योंकि बड़ा सर आपका भी अहम योगदान रहा है। Eco garden आप पहुँचे और स्टूडेंट के साथ आप रहे और कंधे से कंधा मिला मिलाकर जो है कि आपने उनका साथ भी दिया।
ये हमारा बहुत दस साल हो गया, शायद हम कोई ये नहीं कह सकता प्रयागराज में कोई बच्चा कि किसी मुसीबत में हो, मेरे पास बारह बजे रात कॉल करता है, सर मेरे पेट में दर्द है या मैं बुखार है। अभी एक लड़के को एक दिन ले गए थे रात में, <laughs> पाँच हज़ार दवा लगा था और मेरी फीस भी
मतलब टीचर के साथ साथ आप लोग गार्जियन का भी फर्ज निभा रहे हैं।
जी, ये बातें किसी को पता नहीं है ना, मैं बताता हूँ ना, बताने वाली चीज़ें।
जी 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 जी
अब पाँच हज़ार का उसका इलाज हुआ और जबकि फीस भी पाँच ही हज़ार दिया था वो।
जी
तो ऐसे बच्चे हर सप्ताह मिल जाते, कोई बारिश में भीग रहा होता है, प्रयागराज स्टेशन पर होता है, कहता सर आइए मुझे रिसीव कर लीजिए, बारिश हो रही है, मैं कमरे पर नहीं पहुंच पा रहा हूँ।
हम्म हम्म, जी जी हम्म हाँ
बाढ़ पीड़ित होता वहाँ, कोरोना काल रहा वहाँ, पहला केस नहीं है, वहाँ पे भी मैंने रहने खाने की व्यवस्था, दरी की तमाम चीज़ों की व्यवस्थाएं मैंने Eco garden में पूरी व्यवस्थाएं मैंने दिया था। अरविंद सर दिन रात उन बच्चों के साथ लगे रहे, खाना भी कल रात में हमने यहाँ से पूरा जो व्यवस्थाएं थी, जो भी ज़रूरत थी पैसे मैंने भेजा कि सर बच्चा वहाँ भूखा न सोने पाए।
जी जी हम्म हम्म जी जी जी। अब बाढ़ पीड़ित में भी सर हम लोग देखे हैं कि आप जो है निःशुल्क शिविर उस तरह का चलाते रहते हैं कि जो बच्चे बाढ़, क्योंकि आपको बता दें कि कुछ ऐसे एरिया हैं प्रयागराज में, सलोरी और छोटा बघाड़ा हो गए जो कि डूब जाते हैं बाढ़ के समय, तो वो बच्चे कहीं ना कहीं वो अब वहाँ से निकल करके कहाँ जाएँ, तो सर वो शरण देते हैं और पढ़ाई भी लोग करते रहते हैं और यहाँ पर जो है कि कहीं ना कहीं पढ़ाई के साथ साथ अपना जो उस उतना दिन का शेड्यूल रहता है, लगभग एक हफ्ते या दस दिन तक बाढ़ का सीजन रहता है।
देखिए सर, सबसे पहले तो मैं बच्चों को कहना चाहूँगा कि मैं 2000 इसी जो है री एग्जाम की तरह मैं भी पीड़ित हूँ और मैं भी री एग्जाम दिया, मतलब <laughs> मेरा पेपर कैंसिल हुआ तभी मैंने कोचिंग खोला।
जी। अच्छा।
अगर ये पेपर कैंसिल ना होता, नकल ना होती, तो आज मैं शायद नौकरी करता होता।
अच्छा, हाँ।
तो उसी वजह से <laughs> मैंने कोचिंग खोला।
और बच्चों ने प्रेम दिया, जो भी मेरा नाम है, पहचान है, इन्हीं बच्चों की वजह से है। और जब भी बच्चा मुसीबत में होता है मैं उसके साथ कदम से कदम मिलाकर चलता हूँ। कोई बच्चा ये नहीं कह सकता मारूफ सर ने आज दिखावा किया है, कोई कह दे, कोई अध्यापक नहीं कह सकता, मुझे ब्लेम नहीं लगा सकता, क्योंकि मेरे 10 साल के करियर में बच्चा कहीं मुसीबत में रहा हो तो मैं उसके साथ हमेशा सबसे पहले खड़ा होता हूँ।
जी। जी जी जी। आ, जी जी।
और प्रशासन को भी पता है बात।
आ, जैसे कि हम लोग वीडियो अभी इसके पहले जो अपलोड हुआ था उसमें सर कमेंट बॉक्स में आपके तो <laughs> तमाम जो चाहने वाले लोग हैं उन्होंने कमेंट इस प्रकार के किए ही हैं। तो देखिए हमारे साथ मारूफ सर थे, इंजीनियर मारूफ सर, जो कि सुपर क्लाइमेक्स एकेडमी के कहीं ना कहीं इन्हीं के द्वारा उस फाउंड फाउंड किया गया है, मतलब इसका स्थापना इन्हीं के द्वारा किया गया और लगातार विगत कई वर्षों से लगातार बच्चों के कहीं ना कहीं सिलेक्शन देने का काम कर रहे हैं। लगभग इस समय भी लगभग दस हज़ार यहाँ पर स्टूडेंट ऑफलाइन माध्यम से पढ़ रहे हैं। ऑनलाइन माध्यम से सर
ऑनलाइन के माध्यम से हमारे साथ 4 लाख बच्चा जुड़ा हुआ है।
क्या बात है सर। चलिए, मतलब चलिए ऐसे ही लगातार हम और भी अपडेट आप तक प्रोवाइड कराते रहेंगे। ऐसे ही जो भी, चूंकि हम भी बिहार चले गए थे, चूंकि इसलिए हम लोग Eco garden नहीं पहुंच पाए, ये हम लोग की भी कहीं ना कहीं थोड़ी गलती है, लेकिन <coughs> थोड़ा सा एक बिहार का कंटेंट था, उसी चक्कर में हम लोग वहाँ चले गए थे।
हम चाहेंगे कि आपको बच्चों से मिलवा दें, बच्चों में बहुत खुशी का लहर है।
जी जी जी।
आइए।
चलिए आइए अब। तो देखिए फिलहाल सर की कोचिंग में हम लोग पहुंच चुके हैं, तो आइए चलिए देखते हैं तमाम जो स्टूडेंट हैं, देख पा रहे हैं। देखिए थोड़ा सा हम चाहेंगे स्टूडेंट को आप दिखाइए, वाइड एंगल कर दीजिए, वाइड वाइड एंगल। हम्म देखिए तमाम जो बच्चे हैं सभी बच्चों में आप खुशी की लहर देख सकते हैं। चलिए क्या बात है, दिखा दीजिए उधर तक भाई सबको। सभी सर यूपी पुलिस वाले ही हैं।
नहीं नहीं, एसएससी वाले बच्चे हैं,
अच्छा
ये उत्तर प्रदेश नहीं, सीजीएल के बच्चे हैं, लेकिन बच्चे जो है खुश हैं क्योंकि देखिए इनके भाई बंधु तो तैयारी करते हैं।
अच्छा, जी जी जी।
और आज के एक हफ्ते पहले जब इंटरव्यू लिया तो इन बच्चों से नहीं मिला है, क्योंकि मैं इन बच्चों का चेहरा फेस नहीं कर पा रहा था, लेकिन आज मैं खुशी होकर आपको खुद लेके आया हूँ इस संस्थान में।
जी जी। हम्म हम्म जी जी जी।
किसी बच्चे से कोई इंटरव्यू लेना चाहे।
आ, चलिए थोड़ा सा हम लोग कुछ स्टूडेंट से बात भी कर लेते हैं। जिस प्रकार से पेपर कैंसिल हुआ है, मतलब इसके बाद कैसी खुशी हो रही है बच्चे आप लोगों में?
सर खुशी तो सब में है, सब एकदम से अभी खुशहाल है।
हम्म
सर ने मिठाई भी बंटवाया, सबने मिठाई भी खाया।
जी जी।
बहुत बहुत बड़ी परीक्षा थी और ये कैंसिल हो गया तो एक बार सबको फिर से मौका मिल गया है अपने आप को प्रूव करने का। बहुत ही खुशी की बात है सर, धन्यवाद।
जी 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 जी। चलिए कुछ लड़कियां भी, इनसे भी हम लोग बात करने का प्रयास करते हैं। यह बताएं कि पेपर पुनः कराया जा रहा है, कैसी खुशी आप लोगों में? चलिए ये लोग नहीं बोल पा रहे हैं, हाँ बताएं।
बहुत खुशी है।
हाँ चलिए, पेपर जब लीक होता है तब किस प्रकार मतलब लगता है, जैसे जो भी स्टूडेंट पेपर दे के आए, घर पर रूम पर पहुंचे, फिर लगे कि नहीं paper leak हो गया, तो उस प्रकार का हम जानना चाहें किस प्रकार की दुख होता है उस समय?
बहुत ज़्यादा दुख होता है क्योंकि बच्चा जाता है यहाँ से बहुत ज़्यादा संघर्ष करके जाता है। एक तो मेहनत करते हैं, फिर उसके बाद paper leak हो जाता है तो जो मेहनत वाला बच्चा होता है उसको बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है।
हम्म अब कहीं ना कहीं पेपर दोबारा कराया जा रहा है, तो अब कैसी खुशी आप लोगों में?
अभी तो अच्छा लग रहा है क्योंकि जो पढ़ेगा वो उसका सिलेक्शन हो जाएगा।
जी जी।
चलिए, कहीं ना कहीं नकल माफियाओं की वजह से ये दोबारा एग्जाम कराना पड़ रहा है। आप देख पा रहे हैं तमाम जो बच्चे हैं सभी में खुशी का, हर्ष का माहौल है। आप लोग बताएं कि अब दोबारा एग्जाम हो रहा है, कैसा लग रहा है ये?
बहुत अच्छा लग रहा है, होना चाहिए।
हम्म जब पेपर लीक होता है तब कैसा लगता है?
बहुत दुखी की बात है कि हम लोग इतना मेहनत करते हैं और वो लोग आए तो नकल से पास हो गए तो दिक्कत होगा ना।
हम्म चलिए देखिए कुछ और लोग हमारे साथ जुड़े हैं। यह बताएं, पेपर आप देकर अगर रूम पर पहुंचते हैं, पता चले कि पेपर लीक हो गया है, तब कैसा लगता है?
बहुत बुरा लगेगा, बहुत ज़्यादा।
हम्म अब कैसा लग रहा है?
अब बहुत खुशी हो रही है, हालांकि दिए नहीं हम, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है फिर भी।
हाँ। चलिए फिलहाल देख पा रहे हैं तमाम स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हुए हैं। चलिए इन लोगों से हम लोग जानने का प्रयास किए कि आखिरकार जो है लोगों को देखे सभी लोग खुश हैं। तो चलिए देखिए हम लोग एक इसी संस्थान में पहुंचे हुए थे और लोगों से हमने जानने का प्रयास किया कि आखिरकार जब पेपर लीक होता है तब किस प्रकार दुख होता है और अब दोबारा कहीं ना कहीं रिग्जाम हो रहा है तो उसके बाद किस प्रकार की खुशी है। सर से तो हमने जानने का प्रयास किया ही था, लेकिन कहीं ना कहीं बच्चों में भी हर्ष का माहौल है ही। चलिए फिलहाल मिलते हैं किसी और नई खबर के साथ। Thanks for watching this video.